इडी कह रही आदालत दस रही है दावा कर रही है कि सो क्रोड दी रिश्वत मंगी गई इडी ने भी कहा कि काल रिकॉर्ड देनल इल्जामा दी पुष्टी होई है साउस लोभी तो गोवा देले पैसा गया चार रूट दे रही गोवा पैसा पहुँचिया को डाड़ा सिर्फ सो क्रोड़ दा नहीं है और भी कई एहम खुला से होन दी उम्मीद जो है हाले एडी दे वोलो जाहर किती जा रही है अदालत देविच अदाजी है के हाला के अर्मिंद केजिवाल दे वोलो भी उन्हें वाकील दे वोलो जो पटीशन दाहर किती गई ताई एडी ने भी अदालत नो गुजारिश किती के सानू भी सुने आ जाए एडी ने पहली बार पहली बार जो है इन्हें बड़े खुला से होन दावा किता है अदालत देविच एडी कह रही है अदालत देविच कि कोटालियां दे किंग पिंग ने अर्विंद केजिवाल शिराब को टाले दे सर्गना ने, साजी श्रेम और किर्दार ने, शिराब को टाले दे बदले हिश्वत देविच शामिल सर्थ शिराब को टाले दे बदले हिश्वत दे शामिल ने, शिराब को टाले दे बदले हिश्वत दे शामिल सर्थ शिराब को टाले दे शामिल सर्थ दे शामिल ने, शिराब को टाले दे शामिल सर्थ एडी ने दावा किता है चार रूट दे रहीं गया जानि के चार वार गया कुटाला सिर्फ सौ ख्रोड नहीं है और बताया है कि किस तरीके से उन्होंने पैसे की डिमांड की, किस तरीके से मनमाने ढंग से जो लिकर पॉलिसी है उसमें बदलाओ किया गया, किस तरीके से कमीशन बढ़ाया गया, वो सारी बातें ED के वकील SB राजू ने कोट में रखा है और देखे किस तरीके से अभी भी दोनों पक्च अपनी तरीले रख रहे हैं, बार बार जो केजरिवाल के वकील हैं, अब सेक मनूशिंग भी, वो ED के जो आरोप हैं, उनको गलत बताते हुए अपनी बात को रख रहे हैं, लेकिन दोनों पक्च कोट सुरू और अब देखने वाली बात ये होगी कि कोट कितने दिनों की रिमांड ED को देता है और कितने दिनों की रिमांड के लिए अरबिंद केजरिवाल ED के पास जाते हैं और उस रिमांड के दोरान और किस तरीके से पोस्ताच होती है, क्योंकि जिस तरीके से आरोप लगाए गए, जिस तरीके से ह गोवा चुनाओं में खर्च हुआ गोवा के प्रत्यासियों को भी वो पैसा दिया गया तो पूरी जो चैन है वो एडी ने जोडने की कोशिस की है और यही वज़े है कि उस चैन को आज कोट के सामने रखा गया क्योंकि बार बार ये कहा जा रहा था कि अरबिंद केजरिवाल कि इस घोटाले में कोई भूमका नहीं है दूर दूर तक उनका नाम नहीं है लेकिन आज जिस तरीके से उन्हें मास्टर माइंड बताया इस पूरे घोटाले का जिस तरीके से उन्हें किंग पिन बताया गया एडी की तरफ से वो बहत गंभीर आरोप हैं और जिस तरीके से कहा गया कि उन्होंने सीधे तोर पर रिस्वत की डिमांड की और उस डिमांड के जरिये जो नीती में बदलाओ है वो किया गया मनमाने ढंग से बदलाओ किया गया और पैसा हवाला के जरिये भी लिया गया क्योंकि बार बार ये सवाल उठ रहे थे कि जो पैसे का लेंदेन है वो किस तरह से किया गया तो ये भी ED अब बता रही है कि हवाला के जरीए पैसे का लेन देन हुआ करीब 45 करोड रुपए जो है वो गोवा चुनाओं में खर्च हुए और हवाला के जरीए ये पैसा गोवा पहुंचा पहले दिल्ली आया और दिल्ली से चार रास्तों से ये प आड़ी